तो यह मैंने पुलब बार मंगवाया है और मेरे बेटी को बहुत अच्छा लगता है इस तरह से जूलना लटकना तो मैंने सोचा कुछ ऐसा मंगवाओ जो घर पे घर पे कर पाए और उसको आच्छा भी लगे तो वह आते जाते अभी इसको करते रहता है और उसको बड़ा प्रेंड का एक पुलब और चिनब बार है जो कि मैंने एमेजॉन से पर्चेस किया है और मुझे काफी अच्छा लगा ये प्रॉडक्ट तो इसको ओपन कर लेते हैं पहले पैकिंग तो काफी सई से करके दी है इन्होंने घर पर ये लगाने का परपस है कि अब बच्चा कभी भी पुलब कर सकता है अदर वाइस उन्हें पार्क में जाना पड़ता है तो अभी वो क्या करता है आते जाते और इस पर लटकता रहता है तो कई बर में हम भी लटक जाते हैं तो ये सब आया है इसने एक रॉड है और दो इस तरह से हैंडल्स हैं तो हम इनको कट कर लेते हैं और इसके साथ काफी नट्स भी आए fabra appearं हें और वह काफी हेवी वाले नट्स हैं कि एक तो इसके साथ और और एक पेपर दिया हुआ है इन्होंने कि कैसे कैसे आपको इसको इंस्टॉल करना है तो जो रॉड है वो तो इजीली इंस्टॉल हो जाएगी तो यह देखिए हमने कारपेंटर भीया को बुला लिया है और जो बड़ी बली रॉड है वो तो हाथ से इंस्टॉल हो जाएगी इसमें तो भाया इंस्टॉल कर रहे हैं नट्स वगरा सब कुछ इसके साथ आया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो यह इस तरह से रॉड को इंस्टॉल कर रहे हैं इसमें और अब इसको लगाने के लिए हमें दिवार में ड्रिल करना पढ़ रहा है तो यह प्लिया कर रहे हैं और जितना उंचा आपको करवाना है अपने बच्चों के हिसाब से तो उतना उंचा आप दिवार पर ड्रिल करवा के और इसको बहुत अच्छे तरीके से टाइट कर लग मुझे दो बार ड्रिल करवाना पढ़ गया क्योंकि एक बार में वो ठीक से बैट नहीं पा रहा था तो मैंने दो बार ड्रिल करवाया और फाइनली जो यह पुलब बार है वो प्रॉपर तरीके से लग गया है और मेरा बेटा आते जाते इस पे जूलता रहता है तो काफी म तो बच्चों के साथ साथ बड़े भी इस पर बहुत इजिली पुलब्स या चिनप्स कर सकते हैं तो यह काफी वेट हैंडल कर लेता है और आपकी दिवार मजबूत होने चाहिए मुझे लग रहा है मुझे लगता है तो यह अच्छे से एक बार फिट हो जाएगा तो आप इजिली इस पर एक्सराइजिस कर सकते हैं